नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने ही यूट्यूब चैनल BEERU ACADEMY पर। डियर, आज हम बात करेंगे जो CTET EXAM होना है 2022 वाला, उसका जो पेपर पैटर्न है वो कब से शुरू होने वाला है, एग्जाम ऑनलाइन मोड में होगा, इसकी परीक्षा की तिथि क्या कुछ है, पूरा एक एक टॉपिक क्लियर करेंगे। लेकिन सबसे बड़ा जो अड़चन का विषय है, जो कि बीएड के अगेंस्ट एक रिट लगाई गई है हाई कोर्ट में, सीटेट अभ्यर्थियों के प्राथमिक लेवल वन के जो एडमिट कार्ड्स हैं परीक्षा से वंचित कराने के लिए एक रिट लगाई गई है। आखिर इससे क्या परीक्षा पर कोई असर पड़ने वाला है, तो इन सारे मुद्दों पर बात करेंगे। तो अगर आप CTET EXAM में बैठने जा रहे हैं और आप बीएड के अभ्यर्थी हैं तो वीडियो पर अंत तक जरूर वॉच कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, इसी तरह की सटीक और ऑथेंटिक अपडेट के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। देखिए डियर, पहले हम आपको बात बता दें कि CTET EXAM जो होना है वो कब से और किस तरीके से होगा। देखिए, जो सीबीएसई की तरफ से सीटेट का अभी करेक्शन का जो विंडो है वो ओपन किया गया है। अगर आपका कोई दिक्कत का विषय था, कुछ गलती आपने कर दी थी फॉर्म को फिल करने के लिए, तो तीन तारीख तक इसमें करेक्शन किए जाएंगे। आप आप जो है लॉगिन पासवर्ड आईडी डाल करके अपना जो सीटेट का फॉर्म है उसमें संशोधन कर सकते हैं। अगर आप अपना सेंटर भी बदलना चाहते हैं तो भी आप इसमें जो है लॉगिन आईडी पासवर्ड के माध्यम से आप अपना सेंटर जिस ज़िले में सीटें खाली है वहां ले सकते हैं। पहली बात हो गई। दूसरी बात, अगर बात करें कि परीक्षाएँ कब से कब तक कंडक्ट करवाई जाएंगी, तो आपकी स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है सोलह दिसंबर से लेकर के तेरह जनवरी तक जो परीक्षाएं हैं वो ऑनलाइन मोड में सीबीटी कंप्यूटर माध्यम से परीक्षाएं जो है भारत के प्रत्येक राज्यों के माध्यम से संचालित कराई जाएंगी। ये पूरे देश की परीक्षा है, काफ़ी बड़ी परीक्षा होती है डियर। इसे सीबीएसई के द्वारा हैंडल किया जाता है, जिसका हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। बता दें, इसके अलावा इसके जो पेपर्स हैं वो दो शिफ्टों में कराई जाती हैं, एक प्राथमिक पर और एक उच्च प्राथमिक लेवल पर। तो जो सुबह वाला पेपर है प्राथमिक का वो साढ़े नौ से बारह होता है और शाम वाला ढाई बजे से पाँच बजे तक होता है। ये सब आपको बता दी गई। हाँ, इसमें नॉर्मलाइजेशन का भी प्रोसेस लगेगा, क्योंकि जब परीक्षा एक से अधिक शिफ्टों में होती है तो कौन सा शिफ्ट आसान था, कौन सा हार्ड था, इस एवज में हार्ड वाले शिफ्ट को कुछ नंबर जो है वो एक्स्ट्रा दिए जाते हैं नॉर्मलाइजेशंस के तहत। तो ये सारी मा, मामला आपको पता चल गया। अब बात कर लेते हैं कि आखिर बीएड का जो मैटर्स है इस पूरे मामले को क्या परीक्षा तेरह दिसंबर से, ये जो सोलह दिसंबर से होना है वो हो भी पाएगी या विलंब हो सकता है, इस मैटर पर बात करेंगे। देखिए, चूंकि मामला अब इलाहाबाद हाई कोर्ट में इसके खिलाफ एक रिट डाली गई है। रिट जो है वो 24 नवंबर को फाइल की गई है और रिट लगाया है प्रतीक मिश्रा जी और टू अदर्स ने। और कहीं ना कहीं ये वही प्रतीक मिश्रा हैं जिन्होंने यूपी टेट के प्रमाण पत्रों पर भी रोक लगवाने के लिए बीएड के अगेंस्ट रिट लगाई थी हाई कोर्ट में, और आज तक बीएड के साथियों के प्राथमिक लेवल के जो प्रमाण पत्र हैं वो पूरी तरीके से नहीं मिल पाए हैं। इन्हीं प्रतीक मिश्रा ने बीएड के साथियों के अगेंस्ट एक रिट लगा रखी है कि जो सीटेट के एग्जाम में प्राथमिक लेवल वन में बीएड के छात्रों के फॉर्म फिल करवाए गए हैं उनके एडमिट कार्ड आप ना जारी कीजिए, क्योंकि उनको जो है कहीं ना कहीं राजस्थान की जो डबल बेंच का जोधपुर का आर्डर है, उन्होंने अपने यहाँ से प्राथमिक में बीएड को बाहर का रास्ता दिखाया है। तो उसी के बेस पर आप जो है सीटेट लेवल वन के में बीएड अभ्यर्थियों को शामिल ना कराइए। इस मामले को लेकर के इलाहाबाद हाई कोर्ट में रिट लगाई गई है। हालांकि इसकी जो नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग है वो 6 दिसंबर लगाई गई है। तो 6 दिसंबर को ये मामला सुना जाएगा इलाहाबाद हाई कोर्ट में, लेकिन उम्मीदें काफ़ी कम हैं कि ऐसा कुछ होगा कि सीटेट में जो छात्र हैं उन पर एडमिट कार्ड ना जारी हो या वो परीक्षाएं में न बैठें, क्योंकि इसके बाद जो है 14 दिसंबर को सर्वोच्च न्यायालय में ये मामला पहले से ही विचाराधीन है, लगा हुआ है। b.ed vs btc के नाम से वो केस जाना जाता है, वो अलग मुद्दा है। लेकिन यहाँ पर परीक्षा तिथि की अगर बात की जाए तो परीक्षा तिथि विलंब नहीं होगी। उसके दो रीजन्स हो सकते हैं। पहला, सीबीएसई ये जरूर कह सकता है कोर्ट में कि हम हम अपने हिसाब से परीक्षा में बीएड के अभ्यर्थियों को एलिजिबल किए हैं और उन्होंने जो एनसीटी का गजट है वो भी पूरी तरीके से पात्र है इंडिया में, और किसी एक स्टेट या दो स्टेट से बाहर कर देने से बीएड प्राथमिक से बाहर नहीं हो जाएगा। चूँकि जो मेन रेगुलेटरी बॉडी है शिक्षा की वो एनसीटी है, और एनसीटीई का जब गजट supreme court से रद्द होगा तब हम फिर देखेंगे कि इनको किस प्रकार से ट्रेंड किया जाएगा। लेकिन फिलहाल हम इन्हें परीक्षा में बैठाएंगे और इनके रिजल्ट को जारी करेंगे। लेकिन अगर एनसीटी का गजट भविष्य में रद्द होगा supreme court में तो हम इनके रिजल्ट को डिस्प्यूट कर लेंगे या कुछ कर लेंगे। ऐसा कुछ जो है कहीं ना कहीं सीबीएसई जो है अपनी तरफ से एक जो है कोर्ट को लिखित आश्वासन जरूर देगा और जो परीक्षाएं हैं सीटेट की वो बिल्कुल नियत समय से हो जाएंगी। और ये 6 दिसंबर की जो सुनवाई होगी ये इससे कहीं ना कहीं बढ़कर मामला जो सर्वोच्च अदालत में है उस पर सीबीएसई इस मामले को हैंडल करवा देगी इलाहाबाद हाई कोर्ट में। तो परीक्षा की जो तिथि है वो निश्चित 16 दिसंबर से होगी। आप लोग बिल्कुल तैयारी बना लीजिए। अगर आप बीएड के छात्र हैं तो भी आप बिल्कुल प्रिपरेशन करते रहिए, आप पूरी तरीके से होंगे पेपर देने के लिए, क्योंकि मामला supreme court में है। जब मामला supreme court से जो है आदेशित होगा तो वो ऑटोमेटिक एनसीटी अपने गजट में फिर से रोल में परिवर्तन कर लेगी और आपकी जो वैलिडिटी है, डिग्री है, डिप्लोमा है, उसको उसी हिसाब से एब्जॉर्ब कर लेगी। उम्मीद करता हूं आपके सारे डाउट क्लियर हुए होंगे। अगर आपका अभी भी कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिएगा, उसका उत्तर आपको तुरंत दिया जाएगा। चैनल पर पहली बार आज जितने साथी विजिट किए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.